गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मर्ज सॉर्ट एल्गोरिदम की। और मर्ज सॉर्ट एक सिंपल सा एल्गोरिदम है जिसमें कि हम लोग एक एरे को टुकड़ों में तोड़ते हैं, सॉर्ट करते हैं, वापस से टुकड़ों में तोड़ते हैं। यानी कि अगर मान लो मेरे पास एक एरे है seven eight twenty two eighty one, ये मेरे पास मान लो एक एरे है, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं इसको टुकड़ों में तोड़ता जाऊँगा जब तक कि इसमें एक एक एलिमेंट ना बच जाएं, और उसके बाद जब इसमें एक एक एलिमेंट बच जाएंगे तो मैं वापस से इनको मर्ज करता जाऊँगा सच that जो मर्ज्ड एरे है उसमें ये दोनों एलिमेंट सॉर्टेड हों। अगर आप लोगों को ये समझ में नहीं आया तो मैं आप लोगों को सबसे पहले मर्ज प्रोसीजर समझाता हूँ और उसके बाद आप लोगों को बहुत क्लियर आइडिया लग जाएगा कि मर्ज सॉर्ट इस मर्ज प्रोसीजर को यूज़ करके किस तरह काम करता है। दो सॉर्टेड एरे हैं हमारे पास, इसको मैं बोलता हूँ sorted array one, sorted array one, यहाँ पर मैं सॉर्टेड एरे वन लिख देता हूँ इसको, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सॉर्टेड एरे टू, ठीक है, सॉर्टेड एरे टू। यहाँ पर ये इसको मैं आई मानता हूँ कुछ इस तरह से, यहाँ पर ऐसे आई मानता हूँ और यहाँ पर ऐसे मैं जे मानता हूँ और यहाँ पर मैं के मानता हूँ, ठीक है। तो I is equal to J is equal to K is equal to zero, ठीक है। ये मैंने आई जे और के को ऐसे इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, मान लो इसका साइज़ एम है, इसका साइज़ एन है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। मान लो ये ज़ीरो टू एम तक जा रहा है, या आप साइज़ भी एम मान सकते हो, कैसे भी कर सकते हो आप लोग इस चीज़ को, ठीक है। अभी हमें करना क्या है, हमें करनी है मर्जिंग, ठीक है। हमें कुछ ऐसा करना है कि दो एरेज को हमें एक एरे में मर्ज करना है। तो मैं क्या करूँगा, इसको इससे कंपेयर करूँगा, यानी कि आई वाले एलिमेंट को जे वाले एलिमेंट से कंपेयर करूँगा। फिर मैं ये देखूंगा कि इन दोनों में से छोटा कौन है, कौन सा छोटा है, वन छोटा है, तो वन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि मैंने वन को चुना, मैं के को भी एक कदम आगे बढ़ा दूंगा और जिस वाले को चुना उसको भी एक कदम आगे बढ़ा दूंगा। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले तो इस जे को एक कदम आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ये जो जे है इसको एक कदम आगे बढ़ा दूंगा और उसी के साथ साथ ये जो के है इसको भी मैं एक कदम आगे बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो जे एक कदम आगे आ गया और के भी एक कदम आगे आ गया। अब मैं क्या करूंगा, जहाँ पर आई है और जहाँ पर जे है उन दोनों को कंपेयर करूंगा और उन दोनों में से जो सबसे छोटा एलिमेंट होगा उसको मैं यहाँ पर के पे ले आऊँगा। कौन सा है सबसे छोटा, सिक्स छोटा है, तो मैं सिक्स को यहाँ पर ले आऊँगा और जे को आगे बढ़ा दूंगा। बिल्कुल सही, जे को मैं क्या करूँगा, आगे बढ़ा दूंगा, एक कदम आगे बढ़ा दूंगा जे को। तो जे मेरा यहाँ पर आ गया, जे को मैंने एक कदम आगे बढ़ा दिया है, ठीक है। और उसी के साथ साथ ये जो के है इसको भी एक कदम आगे बढ़ा दूंगा। अब मैं वापस से कंपेयर करूंगा किसको, मैं वापस से कंपेयर करूंगा आई पर जो एलिमेंट है और जे पे जो एलिमेंट है, इन दोनों में से छोटा कौन है इस बार, इनमें से छोटा अभी सात है, तो मैं सात को यहाँ पर लिख दूंगा और आई को आगे बढ़ा दूंगा। यानी कि जो भी मैं लेकर आया अपने नए एरे में उस वाले आई को मैं आगे बढ़ाऊंगा, क्योंकि मैंने इस वाले एरे से लेकर आया हूँ एलिमेंट। अगर मैं यहाँ से लाया होता तो मैं जे को आगे बढ़ाता। अब दोनों बराबर हैं आई और जे, तो आप इनकी टाई कैसे भी ब्रेक कर सकते हो। मान लो आप आई का ले आए, आई को आगे बढ़ा दो आप, ठीक है, और यहाँ पर नाइन ले आओ, ठीक है, और इसको भी आगे बढ़ा दो। तो हमें क्या करना है, इसको आगे बढ़ाते जाना है, बढ़ाते जाना है, बढ़ाते जाना है, और के एक ऐसी जगह पर हमेशा पॉइंट करेगा जहाँ पर एलिमेंट रखने की जगह है। अब मैं अट्ठारह और नौ को कंपेयर करूँगा तो नौ आएगा और जे यहाँ पर इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, एक मर्जिंग प्रोसीजर यहाँ पर लिख रहे हैं सच दैट कि हम जो एक नया एरे बनाएं वो इन दोनों को मर्ज करके जो हमारे पास सॉर्टेड एरे आएगा वो हमको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, आठ और ग्यारह में से, अठारह और ग्यारह में से कौन छोटा, अठारह और ग्यारह में से मेरे पास ग्यारह छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा और जे भी एक कदम आगे बढ़ जाएगा। अब जे जब एक कदम आगे बढ़ेगा तो जे कहीं पॉइंट नहीं कर रहा है इस बार, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसके जो बचे हुए एलिमेंट्स हैं उनको एज इट इज़ कॉपी कर दूंगा, अट्ठारह, उन्नीस और बाईस। तो इसे कहते हैं मर्जिंग प्रोसीजर। ये क्या था, ये था मर्जिंग प्रोसीजर। अगर मैं आप लोगों को बताऊं ये क्या है तो मैं इसको बोलूँगा मर्जिंग प्रोसीजर। दो एरेज को मर्ज करने के काम आता है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मर्जिंग और प्रोसीजर। ये क्या करता है, sorted array one sorted array two से एक सॉर्टेड एरे थ्री बनाता है। कैसा लगा आपको ये प्रोसीजर? एक बार और बताता हूँ आप लोगों को हमने क्या किया। हमने यहाँ पर क्या किया, हम आई को आगे बढ़ाते गए, जे को आगे बढ़ाते गए और आईथ एलिमेंट को जेथ एलिमेंट से कंपेयर करते गए और केथ एलिमेंट में यानी कि जो भी हमारा नया एरे है उसके अंदर हम डालते गए। हमने सात और एक को कंपेयर किया, एक छोटा निकला एक को ले आए, फिर छः और सात को कंपेयर किया, छः को ले आए, फिर नौ और सात को कंपेयर किया, सात को ले आए, फिर नौ और नौ को कंपेयर किया, नौ को ले आए, फिर से नौ को ले आए, फिर हमने ग्यारह और अट्ठारह को कंपेयर किया। तो आई को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, जे को आगे बढ़ाते जा रहे हैं और यहाँ के को भी आगे बढ़ाते जा रहे हैं और नया एरे पॉपुलेट करते जा रहे हैं। अगर ये प्रोसीजर मुझे कोड में लिखना पड़ गया, अगर मुझसे कोई बोले कि यार इसका कोड लिखो, तो इसका कोड किस तरह से दिखेगा, आ जाओ देख लेते हैं। सो अगर मेरे पास दो एरे हैं, मान लो मेरे पास एक एरे ये है और एक दूसरा एरे है मेरे पास, उन दोनों को मुझे मर्ज करके एक तीसरा एरे बनाना है, ठीक है। उन दोनों को मर्ज करके एक तीसरा एरे मुझे बनाना है। तो मैं क्या करूँगा कि इन दोनों एरेज में से एक एक करके एलिमेंट्स उस तीसरे एलिमेंट में लेता जाऊँगा, ठीक है। और कैसे लेता जाऊँगा ये भी आप लोगों को बताता हूँ। तो मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा कि वो प्रोसीजर लिखूँगा। तो मैं यहाँ पर मर्ज प्रोसीजर लिखता हूँ। मैं लिखूँगा यहाँ पर वॉइड मर्ज, ठीक है। मैं लिखूँगा वॉइड और उसके बाद मैं लिखूँगा मर्ज। वॉइड मर्ज मैंने यहाँ पर लिखा। ये क्या लेगा, ये एरे ए लेगा। मैं इसको एरे ए मान लेता हूँ, इसको एरे बी मान लेता हूँ और जिसमें मैं मर्ज कर रहा हूँ उसको एरे सी मान लेता हूँ, ठीक है। मान लो एक मेरे पास एरे है जिसमें कि मैं मर्ज कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसको मैं क्या मान लूँगा, उसको मैं मान लूँगा एरे सी, ठीक है, एरे सी मान लूँगा उसको। तो मैं ज़रा एक काम करता हूँ, यहाँ से ना ऐसे बना लेता हूँ रेक्टेंगल एक अच्छा सा, ताकि ना सी हमारा थोड़ा अच्छा दिखे, अच्छा भी दिखना चाहिए ना, वो भी ज़रूरी है। तो मैं इसको सी मान लेता हूँ। मान लो हम इसमें मर्ज कर रहे हैं कुछ इस तरह से कि सी भी सॉर्टेड रहे, तो ये सॉर्टेड है, ये भी हमारे पास सॉर्टेड है और ये भी हमें सॉर्टेड चाहिए। तो हमें मर्जिंग कुछ इस तरह से करनी है कि दोनों सॉर्टेड रहें। हमने क्या बोला था, हमने बोला था यहाँ से हम आई लेंगे एक, ठीक है, ये इसको जे मानेंगे और इसको के मानेंगे, और इसमें एलिमेंट्स हैं, ठीक है, इसमें एलिमेंट्स हैं, आप ऐसे ऐसे करके इसको बना सकते हो, ठीक है, इसमें एलिमेंट्स हैं बहुत सारे। तो मैंने आई जे के कुछ इस तरह से लिख दिया। तो ये ए एरे भी लेगा, बी एरे भी लेगा, ठीक है, और सी एरे भी लेगा, ठीक है, और ये मर्ज करके देगा ए और बी को सी में, ठीक है। और मान लो इसका साइज़ एम, इसका साइज़ एन, इसका एम प्लस एन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं एम और एन भी ले लेता हूँ एज एन इनपुट, ठीक है। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसके अंदर मैं कोड लिखूँगा इन दोनों को मर्ज करने का, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा इंट आई जे के और I is equal to J is equal to K is equal to zero. तो आई जे और के तीनों ज़ीरो हो गए, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं कहूँगा कि जब तक, जब तक एम ख़त्म ना हो जाए और एन ख़त्म ना हो जाए तब तक आप क्या करो, इसको स्कैन मारते रहो एरे को, ठीक है। मैं कहूँगा यहाँ पर वाइल जब तक आई जो है वो less than M and I is less than N. ये मैं क्या कर रहा हूँ, आई लेस देन एम और आई लेस देन एन मैं क्यों लिख रहा हूँ, मैं यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि यार देखो मैं आई को आगे बढ़ाना चाहता हूँ जब तक कि मैं अंत तक ना पहुँचूँ, यानी कि जब तक आई की वैल्यू एम माइनस वन तक ना हो जाए, यानी कि यहाँ तक मैं ना आ जाऊँ, तब तक मैं आई को इंक्रीमेंट करना चाहता हूँ। और इंक्रीमेंट करके मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे कंपेयर करना चाहता हूँ कि अगर ए आई जो है वो लेस देन बी जे है तब मैं क्या करूँगा, तब मैं यहाँ पर लिखूँगा कि जो सी के है उसके अंदर आ जाए ए आई। समझ रहे हो कि जो ए आई और बी जे मैंने कंपेयर किया, मान लो यहाँ पर सात था, यहाँ पर आठ था, ठीक है, सात और आठ को मैं कंपेयर करूँगा, सात और आठ में से मान लो ए आई छोटा निकला, यानी कि सात छोटा है, आप देख सकते हो ये कंडीशन ट्रू है। तो मैं क्या करूँगा, जो सी एरे है उसके के में, यानी कि यहाँ पर ए आई को डाल दूँगा क्योंकि ए आई छोटा है, तो मैं यहाँ पर सात डाल दूँगा, ठीक है। अब मैं किसको आगे बढ़ाऊंगा, आई को आगे बढ़ाऊंगा या जे को आगे बढ़ाऊंगा, आई को आगे बढ़ाऊंगा क्योंकि आई का मैंने एलिमेंट ले लिया है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा आई प्लस प्लस। क्या मैं के को आगे बढ़ाऊंगा, बिल्कुल के को आगे बढ़ाऊंगा, के प्लस प्लस, ठीक है। तो यहाँ पर एक ब्रैकेट भी बनता है सिंटेक्स की बात की जाए तो, वरना मैं क्या करूँगा, वरना मैं लिखूंगा एल्स, आप क्या करें, एल्स आप सी के के अंदर बी जे को कॉपी करें, ठीक है। अगर आई का आप नहीं कर पाए कॉपी तो आप इसका कॉपी करेंगे जे का, यानी कि अगर ये मान लो सत्रह होता तो आठ को मैं कॉपी करता हूँ, जे को आगे बढ़ाता, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जे प्लस प्लस और के प्लस प्लस करता, ठीक है, मैं जे प्लस प्लस और के प्लस प्लस यहाँ पर करूँगा। अब यहाँ पर मैंने ये वाइल लूप चला दिया है और ये वाइल लूप चलता रहेगा कब तक, ये वाइल लूप चलता रहेगा जब तक मैं यहाँ पे अंत तक ना आ जाऊँ और यहाँ पे अंत तक ना आ जाऊँ, ठीक है। अगर मान लो आपका एक एरे है, उसका साइज़ है टू, ठीक है, उसका साइज़ सिर्फ टू है, उसमें से दो एलिमेंट है, मान लो सात और ग्यारह, और आपके पास एक और एरे है जिसका साइज़ है मान लो तीन, ठीक है, और ये जो है यहाँ तक आ गया, मान लो आई आपका खिसक खिसक के यहाँ तक आ गया और जे मान लो आपका यहीं पर रह गया, ठीक है। तब आप क्या करोगे, तब आप ये चाहोगे कि जे के जो बचे हुए एलिमेंट है वो सारे के एज इज कॉपी हो जाएं, सारे के सारे सी में, क्योंकि आपने एक एरे तो ख़त्म कर लिया है। मान लो ये सात ग्यारह है, ये मान लो एक और मान लो बाईस अट्ठाईस, ठीक है। इनफैक्ट इसको मैं एक काम करता हूँ, अट्ठारह बाईस अट्ठाईस करता हूँ। तो अगर ये अट्ठारह बाईस अट्ठाईस है और ये सात और ग्यारह है तो सात और ग्यारह पहले कॉपी हो जाएंगे एलिमेंट्स, और एक बार सात और ग्यारह कॉपी हो गए फिर क्या होगा कि ये एरे ऐसे का ऐसे ही बच जाएगा। तो अब तो मुझे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो इसको ऐसे ही कॉपी कर सकता हूँ ना नए एरे में, क्योंकि सात ग्यारह तो कॉपी हो गए हैं और ये एरे अपने आप में सॉर्टेड है और सिर्फ इसके एलिमेंट्स बचे हैं, तो मैं इनको तो ऐसे ही सी में कॉपी कर सकता हूँ ना। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक और वाइल लूप लिखूँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा कि अगर आई के एलिमेंट्स बचे हुए हैं तो आई के एलिमेंट्स सारे के सारे सी में कॉपी कर दो, वरना जे के एलिमेंट्स सारे के सारे सी में कॉपी कर दो। समझ लो आप। अब इन दोनों में से एक एरे तो खत्म हो जाएगा ना, खिसकाते खिसकाते खिसकाते, मान लो मैंने इसका एलिमेंट ले लिया, ये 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 भी ले लिया, तो मान लो ये यहाँ पर सिर्फ बचा हुआ है, तो ये खत्म हो गया और ये बचा हुआ है, तो मैं इसके जो बचे हुए हैं सारे के सारे एलिमेंट्स एज इज कॉपी में कर दूंगा, नहीं कर दूंगा, ऑब्वियसली मैं कर दूंगा, ठीक है। और इसका साइज़ थोड़ा और ज़्यादा होगा क्योंकि ये दोनों बड़े एरेज हैं, तो इसका साइज़ मैंने पूरा नहीं बनाया, ये भी आप नोट करना। इसमें और भी एलिमेंट्स अभी आएंगे। तो ए बी और सी जो एरेज हैं, ये क्या होगा, मर्ज प्रोसीजर ए और बी के एलिमेंट्स को सी में कॉपी कर देगा। अब यहाँ पर तो मैंने अभी आई और जे को खिसकाया है, मैंने कब तक खिसकाया है और जे के, या तो I am minus one के बराबर जब तक ना हो जाए, या फिर जो जे है, मैंने यहाँ पर देखो जे लिखना था, आई लिख दिया मैंने गलती से, ठीक है, जे लेस देन एन ना हो जाए, ठीक है, ये मुझे यहाँ पर करना है। और एक बार मैंने ऐसा कर दिया तो मैं क्या करूँगा, फाइनली मैं कहूँगा आई या जे में से कोई ना कोई एक खत्म हो गया होगा तभी ये वाइल लूप एग्जिट हुआ है। फिर से सुनो मेरी बात, ये वाइल लूप इसलिए एग्जिट हुआ है क्योंकि आई और जे में से कोई ना कोई एक बहुत आगे चला गया होगा, और फिर जो बचा हुआ है उसके सारे एलिमेंट्स मैं एज इट इज़ कॉपी कर दूंगा, ठीक है, समझ लो आप। तो मैं उसके लिए क्या करूँगा, एक वाइल लूप लिखूंगा। तो आप देखते जाओ मैं वो वाइल लूप किस तरह से लिखता हूँ। थोड़ी सी स्पेस यहाँ पे बनाता हूँ मैं, और यहाँ पर मैं वाइल लूप लिखूंगा। मैं यहाँ पर लिखूंगा वाइल कुछ इस तरह से, और वाइल लिखने के बाद मैं लिखूंगा यहाँ पर कि I is less than M, क्या करो, एलिमेंट्स को कॉपी करते रहो, ठीक है, एलिमेंट्स को कॉपी करते रहो। C K is equal to क्या करो, C K is equal to A I करो और K plus plus, K plus plus करो और उसी के साथ आई प्लस प्लस भी करो, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि सारे के सारे एलिमेंट्स पहले वाले एरे में से कॉपी कर लो, अगर पहले वाला एलिमेंट जो है वो एम से लेस है, ठीक है। और सिमिलरली मैं क्या करूँगा, एक और वाइल लूप चलाऊंगा, इसका j is less than n करके चलाऊंगा, और उसके अंदर मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा C K is equal to B J, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा के प्लस प्लस और जे प्लस प्लस। और यार इसको मैं एक बार और समझाऊंगा क्योंकि ऐसे मज़ा आया नहीं, एक बार और समझाऊंगा इस चीज़ को कि मैंने किया क्या यार यहाँ पर। देखो मैंने किया क्या है, मैंने यहाँ पर कहा है कि मान लो मेरे पास दो एरे हैं, मैं एक और एग्जांपल आप लोगों को देता हूँ। मान लो मेरे पास सात, आठ और बारह है और एक, दो और ग्यारह है। मुझे इन दोनों को मर्ज करके एक नया एरे बनाना है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, सबसे पहले इसको और इसको कंपेयर करूँगा। छोटा कौन है इनमें से, वन है, तो यहाँ लिख दूंगा। फिर इसको तो मैंने कंपेयर कर लिया, इसको मैं क्रॉस कर दूंगा कि ये मैंने ले लिया है। फिर मैं टू और सेवन को कंपेयर करूंगा, टू है इसलिए मैं इसको क्रॉस कर दूंगा। फिर मैं क्या करूँगा, सेवन और इलेवन को लूँगा, सेवन को आ जाएगा यहाँ पर क्योंकि सेवन छोटा है इन दोनों में से। फिर मैं आठ और ग्यारह को कंपेयर करूँगा, आठ आ जाएगा, ये कट्टा हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं ग्यारह को ले लूँगा, ग्यारह आ जाएगा यहाँ पर, इसको मैं कट्टा कर दूंगा। और अब क्योंकि सिर्फ बारह बचा है तो मैं इसको एज इज कॉपी कर दूंगा। तो ये वाला वाइल लूप ये काम कर रहा है, ठीक है। ये वाला वाइल लूप क्या कह रहा है, ये वाला वाइल लूप कह रहा है copy all remaining elements, copy all remaining elements from A to C. और ये कहाँ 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 कॉपी कर रहा है, फ्रॉम बी टू सी। मतलब मैं इस वाइल लूप की सहायता से ये कह रहा हूँ यार अगर बी में एलिमेंट्स बचे हैं वो सारे के सारे सी में कर लो ऐसे के ऐसे ही कॉपी। और इस वाइल लूप से मैं कह रहा हूँ अगर ए में एलिमेंट्स बचे हैं तो वो सारे के सारे सी में कॉपी कर लो एज इट इज़, ठीक है। तो इस तरह से ये मैंने आप लोगों को एक एग्जांपल लेके दिखाया। अब एक और एग्जांपल मैं आप लोगों को लेकर दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर इसको जल्दी से इरेज कर दूंगा और इसको इरेज करने के बाद मैं एक और एग्जांपल आप लोगों को लेकर दिखाऊंगा। और उस एग्जांपल में मैं क्या करूँगा कि कुछ छोटे एलिमेंट्स लूँगा, जैसे कि दो, चार और पाँच, और यहाँ पर मैं लूँगा चालीस, पचास और लेट अस से अस्सी, ठीक है। तो हम इसको और इसको कंपेयर करेंगे, ऑब्वियसली दो छोटा है तो दो आएगा, फिर चार और चालीस को करेंगे तो चार आएगा, पाँच और चालीस को करेंगे तब भी पाँच आएगा, ठीक है। अब क्योंकि ये एरे ख़त्म हो चुका है इसलिए क्या होगा कि जो हमारा आई की वैल्यू है वो less than I less than M condition false हो जाएगी, ठीक है। I less than M condition false हो जाएगी, तो मैं जे के सारे एलिमेंट्स कॉपी कर लूँगा एज इट इज़, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऐसे ही लिख दूंगा फोर्टी, फिफ्टी, एट्टी। तो ये जो वाइल लूप्स हैं दो, वो यही कर रहे हैं, ठीक है। अगर ए में एलिमेंट बचे हैं तो ये वाला वाइल लूप कॉपी कर रहा है, और अगर बी में एलिमेंट्स बचे हैं तो ये वाला वाइल लूप कॉपी कर रहा है, ठीक है। आई होप आप समझ गए मर्जिंग प्रोसीजर को, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे कि हमने जो मर्जिंग प्रोसीजर ये तो लिख लिया है, ये आपको समझ में आ गया है बहुत अच्छे से, I know that. अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपको एक एरे के अंदर मर्जिंग करनी है तब आप कैसे करोगे।
आप लोग हो गया यार एक एरे के अंदर ही मर्जिंग, ये क्या है, ठीक है। तो मैं एक एरे के अंदर मर्जिंग अब आप लोगों को बताता हूँ। सो गाइस अब देख लेते हैं merging in a single array, और उसके लिए मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर जो भी मैंने बनाया है अभी इसको थोड़ा मिटा दूंगा, और इनफैक्ट मैं एक और ये जो दूसरा एरे है इसको भी डिलीट कर दूंगा। तो मैं इसको भी डिलीट यहाँ पर कर देता हूँ। तो मैं इसको भी सेलेक्ट करके यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, और आप लोगों को अभी सिर्फ मैं एक एरे में मर्जिंग कैसे करते हैं ये बताऊँगा। तो मैं इसको थोड़ा बड़ा करके नीचे ले आता हूँ और ये मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। मान लो मेरे पास एक सिंगल एरे है, और ये जो सिंगल एरे है इसके अंदर मान लो कुछ एलिमेंट्स हैं, और वो है सात, पंद्रह, और उसके बाद मान लो अट्ठारह, और फिर बाईस और अस्सी। ये एक सॉर्टेड एरे है, ठीक है। अब ये तो अपने आप में एक सॉर्टेड एरे है, तो इसको मुझे और सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मान लो कि मेरे पास दो अलग अलग सॉर्टेड एरे होते, यानी कि मेरे पास सात पंद्रह एक सॉर्टेड एरे होता और उसके बाद मेरे पास यहाँ से एक सॉर्टेड होता, यानी कि एक ही एरे के अंदर मेरे पास दो सॉर्टेड एरे हैं। आ, मैं यहाँ पर इसको लिखता हूँ, मान लो आ, दो आठ और दस मान लो, तो इतना पोर्शन अपने आप में सॉर्टेड है और इतना पोर्शन अपने आप में सॉर्टेड है, और मुझे इन दोनों को मर्ज करना है एक नए एरे में, ठीक है। तो मैं कैसे करूँगा, मैं कैसे करूँगा नए एरे में मर्ज इसको, आप देखते जाओ। यहाँ पर मैं नए एरे में मर्ज करने के लिए इस चीज़ को क्या करूँगा कि कुछ इस तरह से लिखूँगा कि जो मेरा मर्ज प्रोसीजर है वो क्या करे, मैं चाहूँगा कि वो सेम एरे के अंदर चेंजेस करे या फिर एक ऑक्सिलरी एरे बना के चेंजेस करे। अब सेम एरे में तो कर नहीं पाएगा चेंजेस, एक ऑक्सिलरी एरे बना के मैं चेंजेस करूँगा। यानी कि मैं क्या करूँगा कि एक और एरे यहाँ पर लेकर आऊँगा। तो मैं एक और एरे यहाँ पर ले आता हूँ, और ये जो एरे है हमारा इसको मैं ज़रा यहाँ पर रख लेता हूँ, और मैं चाहूँगा कि इन दोनों एरेज को मर्ज करके मैं इस एरे के अंदर लेकर आऊँ, ठीक है। तो आप देखते जाना ये काम कैसे होगा। सबसे पहली बात तो ये कि मुझे पता होना चाहिए कहाँ तक सॉर्टेड है मेरे एलिमेंट्स। तो मुझे पता है कि भाई देखो ज़ीरो ये वन ये टू ये थ्री ये फोर ये, ठीक है। Zero one two three four मुझे यहाँ पर दिए हुए हैं। मैं मुझे मालूम है कि ज़ीरो वन सॉर्टेड है, टू टू थ्री फोर सॉर्टेड है, ठीक है। तो मैं इसको जो है मान लूँगा लो, ठीक है, इसको मान लूँगा हाई, ठीक है। और यहाँ पर एक मैं लाइन खींच दूंगा कि यार ये दोनों सॉर्टेड हैं, तो यहाँ पर एक लाइन खींच दूंगा और इस वाले को मैं मिड मान लूँगा। किसको मिड मानूंगा, इसको मैं मिड मान लूँगा, ठीक है। और अब मुझे एक ऐसा सॉर्टिंग प्रोसीजर लिखना है, एक ऐसा प्रोसीजर मुझे लिखना है जो कि इन दोनों को मर्ज कर दे। मर्जिंग प्रोसीजर लिखना है बेसिकली, इन दो सॉर्टेड एरेज को मर्ज करना है मुझे एक सिंगल एरे में, ठीक है। तो पहले तो मैं ए और बी को सी में मर्ज कर रहा था, अब मैं क्या कर रहा हूँ, ए के ही एक पार्ट को और ए के ही दूसरे पार्ट को एक दूसरे एरे बी में मर्ज कर रहा हूँ मान लो, और मैं इसको ए मान लेता हूँ। तो यहाँ पर चीज़ें कैसे चेंज हो जाएंगी, सी अभी मेरे पास नहीं है, बी मेरे पास नहीं है, मुझे ए मिला है और मुझे क्या मिला है, ए के साथ साथ मुझे मिला है मिड लो और हाई, ठीक है।
ए मिला है, मिड मिला है, लो मिला है, हाई मिला है, ठीक है। मुझे ये चीज़ें मिली है, ए मिला है, मिड मिला है, इसको मिटा देता हूँ यहाँ से, ये जो मैंने मर्जिंग करके आप लोगों को दिखाई थी। मुझे ए मिला है, मिड मिला है, लो मिला है, हाई मिला है, ठीक है। और यहाँ थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं समझने के लिए सही से। ए मिड लो, यहाँ पर लो लिख देता हूँ और हाई मुझे मिला है यहाँ पर, ठीक है। मिड हाई और लो और ए मिला है, ठीक है, और मुझे कुछ नहीं मिला है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आई जे और के को तो ऐसे ऐसे ही बनाऊंगा। आई को मैं इनिशियलाइज करूँगा लो से, ठीक है। आई को मैं किससे इनिशियलाइज करूँगा, लो से। जे को किससे करूँगा, जे को मैं करूँगा मिड से, ठीक है। जे यहाँ पर मैं अगर कर रहा हूँ, लेकिन जे को मिड से नहीं करूँगा, मुझे इस वाले एरे को यहाँ पे जे चाहिए मुझे, तो मिड प्लस वन से। और यहाँ पर जो के की वैल्यू है वो बराबर हो जाएगी लो के, ठीक है। तो के इज इक्वल टू लो हो जाएगा। तो मैं ये जो सारी मैंने इनिशियलाइजिंग कंडीशंस बोली इनको मैं जल्दी से लिख देता हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं लिख दूंगा कि आई की वैल्यू जो है वो लो के बराबर हो जाए, तो मैं लिखूँगा I is equal to low. उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा J is equal to mid plus one, ठीक है, और के इज़ इक्वल टू लो। तो आई जे और के को मैंने इनिशियलाइज कर दिया। अब यहाँ पर हम पहले I is less than mid बोल रहे थे, अब हम लोग क्या बोलेंगे, हम I is less than M बोल रहे थे, लेकिन अब मिड बोलेंगे, ठीक है। आई लेस देन हम एम बोल रहे थे, अब हम बोलेंगे I is less than mid. तो मैं यहाँ पर इसको मिड कर देता हूँ, आई लेस देन मिड। और जे इज़ लेस देन क्या हो जाएगा, J is less than high हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है इसको मैं J is less than high कर दूंगा, तो मैं इसको J is less than high कर देता हूँ, क्योंकि मैं जे को यहाँ से स्टार्ट करना चाहूँगा, मैं जे को यहाँ से स्टार्ट करना चाहूँगा और पूरा हाई तक बढ़ाना चाहूँगा, और आई को मैं यहाँ से स्टार्ट करना चाहूँगा और यहाँ तक, यहाँ तक बढ़ाना चाहूँगा, जे को मैं यहाँ तक बढ़ाना चाहूँगा, और के यहाँ से स्टार्ट होगा और के को मैं यहाँ तक पूरा बढ़ाना चाहूँगा, ठीक है। तो के पूरा मेरा यहाँ एंड तक जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आई जे के मैंने लिख दिया है। अब मैं यहाँ पर मैंने while A I less than B J लिखा है, मैं अब बी जे से कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, मैं ए जे से ही कंपेयर कर रहा हूँ। तो मैं A I is less than A J यहाँ पर लिखूँगा कुछ इस तरह से, A I is less than A J, ठीक है, A I is less than A J मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर लिखूँगा, मैं C K is equal to A I नहीं लिखूँगा, मैं लिखूँगा B K is equal to A I, ठीक है। मैं बी के अंदर डाल रहा हूँ ना, तो मैं B K is equal to A I लिखूँगा। तो मैं यहाँ पर जो C K is equal to A I लिखा था, मैं B K is equal to A I लिख दूंगा, B K is equal to A I, और बाकी सब कुछ सही रहेगा, सेम रहेगा एकदम, I plus plus K plus plus. और यहाँ पे भी वही चेंज आएगा, B K is equal to A I आएगा, यहाँ पर B K is equal to A I कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं सेम एरे में डाल रहा हूँ। B K is equal to A I, B I, B J नहीं, B K is equal to A I ही आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर B K is equal to A J आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ लो क्या चेंज हुआ, क्योंकि मैं इसी एरे में कंपैरिजन करके दूसरे वाले में डाल रहा हूँ, तो कुछ इस तरह से।
ऐसे मैं लिख दूंगा, ठीक है। B K is equal to A J, J plus plus किया, के प्लस प्लस किया, ठीक है। I think अभी तक बिल्कुल सही है। नीचे अगर मैं चेंजेस की बात करूं तो जो वाइल लूप मेरा चल रहा था कहाँ तक चल रहा था, पहले तो एम तक चल रहा था, अब वो कहाँ तक चलेगा, अब वो चलेगा मिड तक, ठीक है। मैं चाहूँगा कि जब तक वो मिड तक ना आ जाए तब तक चलेगा, और less than equal to mid होगा क्योंकि मैं मिड की वैल्यू भी ले रहा हूँ, ठीक है, less than equal to mid होगा। तो मैं यहाँ पर इसको I is less than equal to mid ले लूँगा, और यहाँ पर मैं ज़रा इसको इरेज करके I is less than equal to mid लिखूँगा। और मैं I is less than equal to mid क्यों लिख रहा हूँ, ये इसलिए लिख रहा हूँ मैं क्योंकि अगर ये एरे ख़त्म हो गया तो मैं इसको एज इज कॉपी करना चाहूँगा नीचे वाले एरे में, ठीक है। तो मैं कब तक कॉपी करता रहूँगा, जब तक ये मिड तक ना आ जाए, ठीक है। तो ये अगर मान लो ये एलिमेंट सारे मेरे यहाँ पर आ चुके हैं तो मैं सात को और पंद्रह को एज इज कॉपी करना चाहूँगा मिड तक, ठीक है। और ज़ीरो से लेके मिड तक मुझे चलाना है तो I is less than equal to मैं मिड लिखूंगा, या फिर जहाँ भी आई है वहाँ से लेके मिड तक चलाना है, ज़रूरी नहीं है आई ज़ीरो पर ही उस टाइम पर। और यहाँ पर मैं लिखूंगा J is less than equal to क्या, हाई, तो J is less than equal to यहाँ पर मैं हाई लिखूंगा। तो मैं इसको ऐसे ही एच बना देता हूँ और हाई मैं यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है। और यहाँ पर जो C K is equal to A I था, इस बार हो जाएगा ये क्या, मैं बी में कॉपी करूँगा तो ये बी, बी के हो जाएगा सबसे पहले, और B K is equal to A I हो जाएगा, और बाकी सब चीज़ें सेम रहेंगी। तो यहाँ पर बी के हो जाएगा। तो मैंने सेम प्रोसीजर को चेंज कर दिया सच that मैं अब एक ही एरे को दो भाग में डिवाइड कर रहा हूँ, लो मिड और हाई में, और मैं मर्जिंग करके एक नए एरे में डाल रहा हूँ, ठीक है। तो ये है हमारा मर्ज प्रोसीजर। तो ये मर्ज प्रोसीजर है हमारा, आपको मर्ज प्रोसीजर I hope समझ में आ गया होगा। और ये काम मैं जैसे ही कर लूँगा, जैसे ही मैं ये काम कर लूँगा, मैं चाहूँगा कि इन एलिमेंट्स को वापस मैं इसमें कॉपी कर दूँ। मैं चाहूँगा कि बी के सारे एलिमेंट्स को मैं वापस ए में कॉपी कर दूँ। उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं एक फॉर लूप लिखूंगा, बहुत ही सिंपल सा फॉर लूप लिखूंगा, और वो फॉर लूप मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा। यहाँ पर आप लोगों को लिख के दिखाता हूँ फॉर लूप। यहाँ पर मैं थोड़ी स्पेस बनाता हूँ और यहाँ फॉर लूप लिख के बताता हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ फॉर लूप, मैं लिखूँगा फॉर, मैं स्टार्ट करूँगा i is equal to L से, और मैं जाऊँगा i less than equal to H तक, और मैं आई प्लस प्लस लिखूँगा, और मैं इसको वन लाइन में लिख रहा हूँ due to lack of space, मैं लिखूँगा A I is equal to B J, और ये सारे ए के एलिमेंट्स को, बी के एलिमेंट्स को ए में कॉपी कर देगा, ठीक है। बस इतना ही मैं यहाँ पर लिखूंगा, इस सेमी कॉलन है बाय the way, और I hope कि ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। एक इसका मैं आप लोगों को एग्जाम्पल दे देता हूँ। मान लो मेरे पास एक एरे है सेवन एट इलेवन और एक एरे है मेरे पास वन टू थ्री, और ये सेम एरे है, ठीक है। और यहाँ पर मान लो पार्टीशन है इनका, तो मैं क्या करूँगा, इसको और इसको, यानी कि इस एरे को और इस एरे को मर्ज करके सेम एरे में मैं कॉपी करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक नया एरे बनाऊंगा, सात और एक को कॉपी करूँगा, एक आएगा, ठीक है, एक कंसीडर हो गया। अब मैं करूँगा सात और दो को कॉपी, दो कंसीडर हो गया। फिर मैं तीन और सात को कॉपी करूँगा, तीन कंसीडर हो गया। अब मैं क्या करूँगा, सात आठ और ग्यारह को इन इन वाइल लूप में से एक लूप चलेगा, इनफैक्ट फर्स्ट वाला चलेगा, और सात आठ आठ और ग्यारह एज इज कॉपी हो जाएंगे, सात आठ और ग्यारह। फिर ये सारा का सारा कहाँ कॉपी हो जाएगा, सारा का सारा ये वापस अपने आप में कॉपी हो जाएगा। तो मुझे जो है मर्ज एरे मिल गया जो कि सॉर्टेड है। तो ये मर्ज सॉर्टेड एरे है, मर्ज्ड सॉर्टेड एरे, ठीक है। तो मुझे मर्ज सॉर्टेड एरे मिल गया। तो मैंने यहाँ पे मर्जिंग कर दी है और उसी के साथ साथ मैंने क्या किया है, एक मर्ज सॉर्टेड एरे बना लिया है। तो बहुत ही आसान था ये। एक हमारे पास एरे था, हमको लो दिया है, मिड दिया है और हाई दिया है। हमें सेम एरे को क्या करना है, हमें सेम एरे को जहाँ हमारे लो, मिड और हाई हैं, हमें क्या करना है, उसको मर्ज करना है सच that जो नया एरे हो वो सॉर्टेड हो, गिवन that लो से लेके मिड तक और मिड प्लस वन से लेके हाई तक एलिमेंट्स एरे में सॉर्टेड है। ये कंडीशन है, ठीक है। अगर ये कंडीशन जब तक मीट करती है तब तक आप लोग इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। सो I hope ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। लेकिन आप लोग सोच रहे होगे कि यार मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम क्या है, मर्ज सॉर्ट तो मुझे समझ में आया नहीं, आप लोग सोच रहे होगे। तो मर्ज सॉर्ट अब आप लोगों को बताता हूँ। मर्ज सॉर्ट बहुत ही सिंपल सा एल्गोरिथम है, हमें बस इसमें मर्जिंग यूज़ करनी है। एक बार आपके पास एरे आ गया, ठीक है, मान लो मेरे आपके पास एरे कुछ इस तरह से आ गया, सात ग्यारह बीस और इक्कीस मान लो, तो आप बोलोगे इन दोनों को सॉर्ट करके लाओ, तो आप इसको दो एरे में तोड़ दोगे, सात ग्यारह और बीस इक्कीस। फिर आप इसको दो एरे में तोड़ दोगे, ये सात और ग्यारह में टूट जाएंगे। सात और ग्यारह की आप मर्जिंग करोगे वापस से, तो ये सात ग्यारह सॉर्टेड है ऑलरेडी, तो ये क्योंकि ऑलरेडी सॉर्टेड है इसलिए सात ग्यारह ऐसे कैसे ही रहेंगे। फिर बीस इक्कीस में भी सॉर्टेड है तो बीस इक्कीस भी ऐसे ही रहेंगे। और इनफैक्ट मैंने एक एग्जाम्पल ही सॉर्टेड एरे का ले लिया। अगर मैं एक बिना सॉर्टेड एरे का एग्जाम्पल आप लोगों के सामने रखूँ तो वो कुछ इस तरह से होगा, वन सेवन सिक्स फाइव, तो क्या होगा, in fact eleven seven six five कर देता हूँ, ये दो में टूटेगा, ग्यारह सात और छः पाँच, फिर ग्यारह सात टूटेगा दो में, सा ग्यारह और सात, ठीक है, तो ग्यारह और सात जब मर्ज होंगे तो सात ग्यारह हो जाएंगे, ठीक है, तो ये सात ग्यारह हो जाएंगे। और छः और पाँच जब मर्ज होंगे ये पाँच और छः हो जाएंगे। फिर पाँच छः और सात ग्यारह जब मर्ज होंगे तो वो हो जाएंगे पाँच छः सात और ग्यारह, तो ये सॉर्टेड हो जाएगा एरे मेरा, ठीक है। तो मैं इसको मिटा देता हूँ अभी, लैक ऑफ स्पेस, और इसको अभी मिटाने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से वो प्रोसीजर रहेगा मर्ज सॉर्ट का। तो मर्जिंग का प्रोसीजर आपको समझ में आ गया। हमारे पास एरे होगा, हमारे पास मिड होगा, लो होगा, हाई होगा। अब आप लोग सोच रहे हो कि बी, बी तो हमने बनाया ही नहीं यहाँ पर, तो हमको बी ना यहाँ पर बनाना पड़ेगा, ठीक है, बी हमको यहाँ पर बनाना पड़ेगा। और जो बी है उसका साइज़ क्या होगा, उसका साइज़ होगा हाई प्लस वन, ठीक है, उसका साइज़ होगा हाई प्लस वन। तो जो बी है उसका साइज़ हाई प्लस वन के बराबर होगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ int b high plus one, ठीक है। तो ये हाई प्लस वन के बराबर मैंने यहाँ पर लिख दिया बी को, ठीक है। तो ये हमारा पूरा मर्जिंग का प्रोसीजर हो गया। अब यहाँ पर मर्ज सॉर्ट किस तरह से काम करेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो मैं आप लोगों को एल्गोरिथम बताने वाला हूँ वो है रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट। तो मैं ज़रा यहाँ पर क्लियर करता हूँ थोड़ी सी स्पेस, और थोड़ी सी स्पेस क्लियर करके यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरह से काम करेगा रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट, ठीक है। तो रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर, और ये देखेंगे कि किस तरह से ये काम करता है। तो यहाँ पर मैं हेडिंग डाल देता हूँ सबसे पहले तो रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट, ठीक है। Recursive merge sort, recursive merge sort कुछ इस तरह से काम करेगा कि वॉइड एम एस लिख देता हूँ मर्ज सॉर्ट को, ये एम एस धोनी वाला एम एस नहीं है, ये मर्ज सॉर्ट वाला एम एस है। इंट ए, और इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे इंट लो और इंट हाई, ठीक है। तो ये ए लो और हाई लेगा, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक आप एरे को सॉर्ट करना चाहते हो। अगर low is less than high होगा, if low is less than high, तब हम क्या करेंगे, तब हम यहाँ पर इसके अंदर एंटर करेंगे और हम यहाँ पर लिखेंगे mid is equal to low plus high divide by two, ठीक है। और ब्रैकेट ज़रूर लगा लेना यहाँ पर। और हम क्या करेंगे, वापस से इसको रन करेंगे मर्ज सॉर्ट को, और हम करेंगे ए लो और मिड के लिए, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सेम चीज़ रन करेंगे, हम मर्ज सॉर्ट को रन करेंगे ए मिड प्लस वन और हाई के लिए, मिड प्लस वन और हाई के लिए, ठीक है। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे कि मर्ज प्रोसीजर जो हमने लिखा है ए लो मिड और हाई के लिए। समझ गए ना आप लोग हमने यहाँ पर क्या किया, नहीं समझे तो बताता हूँ फिर से, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या किया, हमने कहा कि अगर आपके पास ये एरे है, मान लो ये आपके पास एरे है, मान लो मैं एक नया एरे लेता हूँ सेवन वन टू एट, इसमें अभी कुछ सॉर्टेड नहीं होगा। मैं क्या करूँगा, इसको तोड़ूंगा, लो ये मान लूँगा, हाई ये मान लूँगा, इनफैक्ट इसको एल लिखना है मुझे, एल हाई ये मान लूँगा, लोअर हाई ये मान लूँगा। और उसके बाद मैं क्या करूँगा कि इसका जो मिड है वो low plus high by two हो जाएगा। लो मेरा क्या होगा, ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। Zero plus three by two क्या होता है, अगर आप C Language में बात करें तो वन पॉइंट फाइव नहीं वो वन होगा, तो मेरा मिड यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से टूटेगा और मिड मेरा यहाँ पर आएगा, मिड मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। और एक बार मेरा मिड यहाँ पर आ गया ना, तब मैं क्या करूँगा, mid is equal to low plus high by two कर दूंगा, और mid is equal to low plus high by two यहाँ पर मेरा आ गया, तो मैं मर्ज सॉर्ट रन कर दूंगा ए लोअर मिड के लिए। मैं कहूँगा सेम चीज़ करो इसके लिए भी, और सेम चीज़ करो इसके लिए, यानी कि इसको भी जाके मर्ज सॉर्ट करके लाओ, इसको भी मर्ज सॉर्ट करके लाओ। तो सात और एक में मर्ज सॉर्ट जब आप करोगे तो क्या होगा, मिड की वैल्यू क्या होगी, मिड की वैल्यू हो जाएगी low plus high by two, zero plus one by two, यानी कि मिड भी जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। और इस बार क्या होगा, जब आप लो और मिड के लिए रन करोगे तो जीरो जीरो के लिए रन होगा, यानी कि merge sort A zero zero run होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, जब आप सात और एक के लिए मर्ज सॉर्ट रन करोगे अलग अलग तो क्या होगा, तो सात और एक तो सात और एक ही रहेंगे, ठीक है। तो सात और एक, सात और एक इस तरह से आ जाएंगे। और जब आप उनको इन दोनों को रन करने के बाद जब आप वापस से मर्ज करोगे तो वो एक और सात बन जाएंगे, तो वो एक और सात बन जाएंगे, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ भी नीचे से सॉर्ट होता हुआ आएगा एरे, और एक और सात, दो और आठ जब मर्ज होंगे वापस से तो ये एक दो सात और आठ बन जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर कर क्या रहे हैं, हम यहाँ पर सबसे पहले एक कंडीशन लिख रहे हैं कि if low is less than high, यानी कि आप तब तक इसको रन करो, अगर अगर low is less than high है तो ये ऐसे ही रिटर्न हो जाएगा, अगर लो लेस देन हाई नहीं है, यानी कि अगर आपने जीरो जीरो के लिए रन किया तो ये कुछ नहीं करेगा, क्योंकि सात अपने आप में सॉर्टेड है, एक भी अपने आप में सॉर्टेड है। तो लो को और हाई को ऐसा होना चाहिए such that low is less than high, ठीक है, बराबर भी नहीं चलेगा, low should be less than high. तब हम लोग उसको और टुकड़े करके सॉर्टिंग करेंगे, वरना हम कुछ नहीं करेंगे। और एक बार सात और एक टुकड़ों में टूट गए, यानी कि सात और एक अलग अलग बन गए, तो हम सात और एक को मर्ज करेंगे। यहाँ पर देखो एंड में हम मर्जिंग कर रहे हैं। अब मर्जिंग किस में कर रहे हैं, हम मर्जिंग कुछ इस प्रकार से कर रहे हैं कि वापस से हम ए में ही सब कुछ कॉपी करते हैं। मैंने मर्ज प्रोसीजर आप लोगों को यहाँ पर बता दिया। तो मैंने मर्ज सॉर्ट लगाया ए लो और मिड के लिए और A mid plus one high के लिए, यानी कि ए लो और मिड के लिए, या इन दोनों के लिए लगाया, इस पार्ट के लिए लगाया, इस पार्ट के लिए लगाया। फिर मैं टुकड़े करूँगा इस पार्ट के लिए, इस पार्ट के लिए, और इन दोनों को लगा के मैंने कहा कि मर्ज कर दो। अब मैंने कहा कि यहाँ मर्ज सॉर्ट लगाओ, यहाँ मर्ज सॉर्ट लगाओ, जो भी आ रहा है नीचे से उसको मर्ज कर दो वापस से। तो मर्ज सॉर्ट लगाया, मर्ज सॉर्ट लगाया और मर्ज कर दिया। तो यहाँ पर क्या होगा, मर्ज सॉर्ट लगेगा, मर्ज सॉर्ट लगेगा, ये दोनों मर्ज हो जाएंगे। लेकिन अभी भी इसमें मर्ज सॉर्ट लगेगा, अभी अभी मर्ज सॉर्ट लगना बंद नहीं होगा, इसमें भी मर्ज सॉर्ट लगेगा, मर्ज सॉर्ट लगेगा और फिर उसके बाद ये मर्ज होंगे, फिर ये और ये मर्ज होंगे, ठीक है। तो आप इस चीज़ को जो है एक बार ड्राई रन ज़रूर करना, और जब हम इसका कोड लिख रहे होंगे तब इस चीज़ को एक बार और हम लोग बहुत अच्छी तरह से देखेंगे, ड्राई रन करके देखेंगे और समझेंगे सही से। अभी जो मर्ज प्रोसीजर है और रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट वाला फंक्शन है, ये आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। और ये आप लोगों को समझ में आ गया अगर, तो मेरे हिसाब से आप जब कोड लिखोगे उसके बाद आप लोगों को चीज़ें बहुत क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अगर आपको मर्ज सॉर्ट जो रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट मैंने लिखा है वो क्लियर नहीं हुआ है तो आप लोग वेट करो कोड का, मैं जैसे ही कोड अपलोड करूँगा इसका चीज़ें क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा, क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। मर्ज लेकिन आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। मर्ज सॉर्ट में कुछ नहीं है, एक बड़ा एरिया है उसके दो टुकड़े किए, मान लो आठ साइज़ का एरिया है, आपने उसके टुकड़े किए चार चार में, फिर आपने उसके दो दो में टुकड़े किए, फिर उस, आपने उसका एक एक में टुकड़े किए।
ठीक है, एक एक में टुकड़े किए, ये मर्ज हुआ, ये मर्ज हो गया, ये मर्ज हो गया, फिर ये दोनों मर्ज हो गए, फिर नीचे से मर्ज होता हुआ आएगा, फिर ये दोनों मर्ज हो गए वापस से, और आपका एरे सॉर्टेड बन गया। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से चीज़ें काम करती हैं। ठीक है, आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग इसको खुद से कोड करने की कोशिश करो और देखो कि इंटरमीडिएट मर्ज एरेज कैसे दिखाई दे रहे हैं। अगर आप लोग ये करते हो तो आप लोगों को एक अच्छा आइडिया होता है कि मर्ज सॉर्ट किस तरह से काम करता है। एक बार क्विक रिवीजन अगर मैं कराऊँ मर्ज प्रोसीजर का तो वो ये होगा कि आपने क्या किया, लो और मिड तक आपको पता था एरे सॉर्टेड है और मिड प्लस वन और हाई तक आपको पता था एरे सॉर्टेड है, तो आपने इन दोनों एरेज को मर्ज करके एक नया एरे बनाया और वो जो नया एरे है उसमें से सारे एलिमेंट वापस से आपने सेम एरे में कॉपी कर लिए। इतना किया है आप लोगों ने, इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया है। उसके बाद आपने क्या किया कि एक रिकर्सिव मर्ज सॉर्ट लगाया एक नए एरे में, और ये ज़रूरी नहीं है कि ये ए ही हो, यहाँ पर इन दोनों के नाम से कंफ्यूज मत करना कि यार ये भी ए है ये भी ए है, ऐसे कंफ्यूज मत होना। मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, इसीलिए मैं इसका नाम अर कर देता हूँ, या फिर इसका नाम मैं कुछ आ, क्या करूँ, इसका नाम मैं, इसका नाम मान लो मैं एक्स कर देता हूँ। ठीक है, एक्स, इसका नाम एक्स कर देता हूँ मैं, ताकि आप मतलब इस इस वाले ए से और इस वाले ए से कंफ्यूज ना हो, इसलिए इसका नाम मैंने एक्स कर दिया। ठीक है, तो मैं इसका नाम एक्स कर देता हूँ वापस से, कुछ इस तरह से एक्स। ठीक है, आई होप कि ये चीज़ें क्लियर हो गई आप लोगों को, और हम लोग इसका कोड जब लिखेंगे तो चीज़ें और ज़्यादा आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी। जैसे अगर आप लोगों ने अभी तक डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम्स का एक कोर्स एक्सेस नहीं किया तो उसको ज़रूर एक्सेस करें और playlist को बुकमार्क कर लेना, और उसी के साथ साथ आप लोग इसको एक बार देखना मैंने किस तरह से बाकी के एल्गोरिथम्स बताए हैं। मैंने bubble sort, insertion sort, selection sort, quick sort already cover कर दिए हैं, और उसी के साथ साथ सॉर्टिंग एल्गोरिथम का इंट्रोडक्शन और क्या क्राइटेरिया होता है सॉर्टिंग एल्गोरिथम के एनालिसिस के लिए, ये चीज़ भी मैंने कवर करी है। सो आई होप कि आप लोग जो है इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.